दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी को पताने बालाओं कि अपनी Facebook ID का password किस प्रकार चेंज किया जाता है दोस्तो आज की इस वीडियो को अंतक फुल वाच कर लेना आपको काफी जादा help मिलने वाली है दोस्तो कई बार क्या होता है ना हम अपनी Facebook ID का password चेंज करते हैं तो हमारे बगल में कोई भी बैटा होता है वो हमारी Facebook ID का password देख लेता है जिस कारण दोस्तो हमें अपनी Facebook ID का password चेंज करना जरूरी रहता है हम लोगों को इसका ड़ता है कि वो हमारी Facebook ID hack ना कर लें मतलब अपने mobile में login ना कर लें पूरी detail चेक ना कर लें दोस्तों आज की वीडियो में यही बताने बाला दोस्तों सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना आपको अपनी Facebook ID open कर लेना है सबसे पहले आपको simply इसको open कर लेना है उसके बाद आप को यह 3 line दिख रहे होंगे उसपर Simply आपको कलिक कर लेना है इस तरीके से उसके बाद आपको हलका सा स्कूल करना है दोस्तों उसके बाद आपको देखेगा Settings privacy उस पे हलका सा किलिक करके आपको सैटिंग का option नजर आजाएगा उस पे कलिक करना है उसके बा उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर एक option मिलेगा यहां पर काफी सारे appeals की मिलेगी दोस्तों आपको बीच में मिलेगा Password and Security आपको उसके उसके पर क्लिक कर देना है आपको second page open नजर आजाएगा है उसके बाद आपको यहां पर मिल जाएगा जो भी आपका पास्वर्ड है करेंट को डाल कर आपको इसके ज्छा पर पक्सटे स्टेग डिलाने दूसरे बक्समें आपको आपको उपासवर्ड में घ्थरिन के बार अपको हैं करने का शील्चवर से नाइसे आपको आपको अच्छे लगया के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं